देलाइफ टीवी सच सबसे आगे अमेरिका से खाली हाथ लोटेंगे उनके हाथ कुछ भी नहीं लगेगा लेकिन दूसर तरफ गोधी मीडिया की बात करें तो गोधी मीडिया इसे बड़ा चड़ा करके फ्रेम कर रहा है गोधी मीडिया आपको शुरू साही बता रहा है कि पीए मोधी अमेरिका गए है और वहाँ पर ये बाते होगी उन बातों पर चर्चा होगी निवेश होगा ऐसा होगा वैसा होगा कुल मिलाकर जो है ये कहा जा रहा है गोधी मीडिया की तरफ से कुछ बड़ा करने की जो है इस बार उमीद है पीए मोधी कुछ बड़ा करेंगे अमेरिका में लेकिन उन्ही के वरिष्ट नेता सुबरमन्यम स्वामी कह रहे हैं कि पीए मोधी के हाथ कुछ नहीं लगने वाला पीए मोधी खाली हाथ दिल्ली लोटेंगे सुबरमन्यम स्वामी बीजेपी नेता अपने ट्विटर पर Pew Research Center की एक रिपोर्ट शेयर करते हैं Pew Research Center एक निश्पक्ष तथे टैंक है जो दुनिया के तमाम मुद्दों को, दृष्टी को, उनको और रुजानों के बारे में जनता को सूचित करता है और उसमें कहीं तरह के तथ्ये सामने आए हैं, कहीं में तो ये भी लिखा है, उस रिपोर्ट में तो ये भी लिखा है कि अमेरिका में कहीं ऐसे लोग हैं जो पीए मोदी के बारे में कुछ जानते ही नहीं है नैशनल फ्लैक के बारे में कुछ जानते ही नहीं है कहीं लोगों का अमेरिका में मानना है कि PM Modi के अंदर आत्म बिश्वास की कमी है इस तरीके से तमाम आकडे जो है वो सामने रखे हैं और ये आकडे कहीं ना कहीं जो हैं ये दिखाते हैं कि किस तरीके से जो छवी गोधी मीडिया आपके सामने create करने पर तुला है जो बना रहा है वो छवी अमेरिका में PM Modi की नहीं है अब जो रिपोर्ट आई है वो रिपोर्ट आपको पढ़कर सुनाते कि रिपोर्ट में आखिर है क्या ABP का tweet अप अपनी screen पर देख रहें इसमें ख़बर शेर करते वे भी ने tweet किया है कि PM Modi की party के ही एक वरिष नेता सुबरमन्यम स्वामी का कहना है कि PM Modi खाली हाथ दिल्ली लोटेंगे स्वामी ने आज tweet कर Pew Research Center की रिपोर्ट को शेर किया है तो अब ये Pew Research Center की रिपोर्ट क्या कहती है और आखिरकार इसमें क्या है जिससे BJP के ही नेता ये कह रहे है कि PM Modi के हाथ कुछ नहीं लगेगा और PM Modi दिल्ली खाली हाथ लोटेंगे तो यहाँ पर अब ABB की खबर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं इस खबर में लिखा है कि भारती ये प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी आठवी अमेरिकी यातरा पर है लेकिन खास बात ये है कि वो पहली बारत स्टेट विजट पर वहाँ पर पहुचे है इससे पहले सिर्फ प्रधान मंत्री मनमोहन सिंग 2009 में अमेरिकी राष्टपती के नियोते पर स्टेट विजट पर गए थे अधिकतर लोग जहां पी एम मोधी के सियातरा को भारत के लिए फलदाई मान रहे हैं वहीं पी एम मोधी के ही पार्टी के एक वरिष्ट निता सुबरमन्यम स्वामी का कहना है कि पी एम मोधी खाली हाथ दिल्ली लोटेंगे स्वामी ने ट्विट कर पी उ रिसर्च सेंटर की एक रिपोर्ट शेर की है वरिष्ट निता सुबरमन्यम स्वामी का कहना है कि पी एम मोधी खाली हाथ दिल्ली लोटेंगे स्वामी ने एक रिपोर्ट शेर की है उस रिपोर्ट को एब बिपी ने बताया है बीपी की खबर के ही जरीय में आपको बताऊंगे कि रिपोर्ट में क्या कुछ है लेकिन कहीं लोग इस यात्र को जहां एक तरह फलदाई मान रहे हैं कि कुछ बड़ा होगा इसका जो है कोई अच्छा निशकर्ष निकल करके सामने आएगा वहीं पिए मोधी के ही नेता ने, बीजेपी के ही एक नेता ने ये कह दिया कि कोई जो है फल नहीं आएगा और वो खाली हाथ वापस लूटने वाले हैं इसे के साथ ये प्यूर रिसरच सेंटर की जो रिपोर्ट है 이수 attend report में काई तत्थे हैं काई चीजों का जिक्र किया गया है और काई तरह के आकड़े दियें गया हैं जुसमें बताया गया कि किस तरीके से PM Modi के बारे में Americans क्या सोचते हैं कितने प्रतिशत Americans PM Modi के बारे में जानते हैं लेकिन उनमें से कुछी लोगों को नरेंदर मोधी पर यकीन भी है यानि कि यहाँ पर आप समझ रहे हैं कि किस तरीके से भारत में अमेरिकियों की जो सोच है वो पॉजिटिव है लेकिन कुछी लोग हैं जो पीए मोधी पर भरोसा करते हैं सुबर मन्यम स्वामी ने भी ट्विट करके वही बात लिखी है अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं कि कुछी लोगों को पीए मोधी पर भरोसा है अब इस प्यू रिसर्च सेंटर की रिपोर्ट में क्या है वो भी आपके सामने रख रहे हैं इसमें लिखा है कि उनमें से कुछी लोगों को नरेंदर मोधी पर यकीन है 20-26 मार्च 2023 को किये गए प्यू रिसर्च सेंटर के सरवे के अनुसार अमेरिका में कई लोगों ने मोधी के बारे में कभी सुना तक नहीं है तो ये एक बड़ा चौकाने वाली बात है कि जहां पर ये कहा जाता है कि पिये मोधी का डंका बज रहा है वहां पर कहीं ऐसे लोग हैं अमेरिका में जिन्होंने पिये मोधी के बारे में कभी सुना ही नहीं है PM Modi की आठवी आतरा है अमेरिका की लेकिन उसके बावजुद भी इस तरह की चीज़े सामने आ रही है अब आगे लिखा है जिन लोगों ने इस भार्ति मिता के बारे में सुना है वो मानते हैं कि उनमें आत्मेविश्वास की कमी है यानि कि उनके अंदर जो है वो confidence नहीं है, self confidence की कमी है अमेरिका में कुछ लोग PM Modi के बारे में ये भी सोचते हैं Pure Research के मताबिक आधे से अधीक अमेरिकी व्यसकों यानि कि 51% अमेरिकी व्यसकों का भारत के प्रती द्रिश्टी कोन अनुकूल है जबकि उससे कुछ ही कम लोगों का द्रिश्टी कोन, 44% लोगों का द्रिश्टी कोन प्रती कूल है PM Modi और भारत के बारे में अमेरिकियों की राय पर सर्वे के आकने जारी करते वे प्यूरिसर्च सेंटर ने लिखा है कि थोड़ा द्रिश्टी कोन भिन होता है जैसे इसनार्थक या उच्थतर ने कि जो ग्राजुएट होते हैं और जो हायर एजॉकेशन होते हैं जो शैश्ट्टिक स्थर है लोगों का एजूकेशन, जो कॉलिफिकेशन है उसके आधार पर यहाँ पर तत्थ्य रखे गई हैं जादा पड़े लिखे लोग क्या सोचते हैं और कम पड़े लिखे लोग क्या सोचते हैं तो यहां पर जो graduate है और या फिर जो master's degree वाले 55 प्रतिश्यत लोग जो हैं वो भारत को लेकर साकरात्मा करूप से देखते हैं और जब कि कुछ college या उससे कम शिक्षा वाले 50% लोग ऐ ऐसे भी हैं जो कहते कि डेमोक्रेट और डेमोक्रेटिक जुकाव वाले निर्दलिये भी अपने Republican और Republican जुकाव वाले समक्षों की तुलना यानि कि 56 प्रतिशत वर्सस 48 प्रतिशत में भारत को अनुकूल रूप में रूप से देखने की अधीक संभाबना रगते हैं तो य यहाँ पर कुछ लोग PM मोदी पर भरोसा रखते हैं तो कुछ लोग PM मोदी को लेकर नेगेटिव भावना जो हैं वो अपने मन में रखते हैं तो यहाँ पर अब कहीं चीज़े जो हैं वो समझ रहे हैं आगे देखे लिखा है कि विश्व तर पर भारत की सिति को देखते 64 प्रतिशत अमेरिकी व्यसकों का मानना है कि हाल के वर्चों में इस देश का प्रभाव दुनिया में वैसा ही बना हुआ है दूसरी तरफ 23 प्रतिशत लोगों का कहना है कि भारत का प्रभाव बढ़ा है जबकि 11 प्रतिशत का कहना है कि उसका प्रभाव कम हो गया है तो यह प्रभाव मस्बूत हो रहा है जैसे कि ग्रादियोशन डिग्री या फिर हाईर एजुकेशन वाले जी जीते हैं उन में भारत को एक बरती शक्ति के रूप में देखने की संभाबना उन लोगों की तो Megatis कम करीब से देखते हैं जब पिये मोदी की बात आती है तो अमेरिका में एक बड़ा तपका यानि कि 40 प्रतिशत लोगों का कहना है कि इन्होंने मोदी के बारे में कभी सुना ही नहीं है यानि कि अमेरिका में 40 प्रतिशत लोगों ने मोदी के बारे में कभी नहीं सुना तीस वर्ष से कम उमर के अमेरिकियों के विशे शुरूप से ये कहने की संभाबना है कि वो नहीं जानते की मोदी कौन है वहीं आपको बताएं कि तीस वर्ष से कम उमर के 59% लोगों का ये कहना है कि वो ये नहीं जानते की मोदी कौन है वहीं इसकी तुलना में अमेरिका के 65 वर्च और उससे अधीक उमर के 28 प्रतिशित व्यसक भी ऐसा ही कहते हैं कम शिक्षावाले व्यसकों की भी उच्चस्तर की शिक्षावाले लोगों की तुलना में मोदी के बारे में कभी ना सुनने की अधीक संभावना है यानि कि अमेरिका में जातर लोग ऐसे हैं जिन्होंने मोदी के बारे में कभी सुना ही नहीं है ये हैरानी वाली बात है जिन लोगों ने प्येम मोदी के बारे में सुना है उनके अंदर मोदी को लेकर भावना नाकलात्मक है यानि कि नेगिटिव है जैसे वहां 37% लोगों का वैश्विक मामलों के संबन में PM Modi की शमता पर बहुत कम या बिल्कुल भरोसा नहीं है जबकि 21% लोगों को उन पर भरोसा है तो यहां पर 37% लोगों को PM Modi पर भरोसा नहीं है 21% लोगों को PM Modi पर भरोसा है Pew Research Center की 2022 की एक रिपोर्ट में तो यह भी कहा गया है कि अमेरिका के लोग भारती धोज यानि कि जो इंडिया का नैशनल फ्लैग है उससे परिचित हैं उससे जानते ही नहीं है यानि उन्हें पता ही नहीं है कि भारत का राश्टी जंडा कैसा होता है कैसा दिखता है अमेरिकों के अंतराश्टी मामलों के ज्यान का अकलन करने के लिए जब उनके सामने भारत की तिरंगा जंडे की तस्वीर प्रसूत की गई यानि कि इनके सामने तिरंगे की तस्वीर रखी गई तो केवल 41 पितिशत लोग ही उसे अमेरिका में पहचान पाया कि ये जंडा भारत का है तो पिये मोधी अमेरिकी दोरे पर है वहाँ से कई लोगों को कई उमीद हैं सबसे जादा गोधी मीडिया को उमीद है लेकिन उन्हीं के नेता कह रहे हैं कि उनके हाथ कुछ नहीं लगने वाला और जिस तरह की पियू रिसर्च सेंटर की रिपोर्ट सामने आ रही है जिसमें लिखाया है कि 40% लोग तो पिये मोधी के बारे में जानते ही नहीं जो जानते हैं उनके अंदर नेगिटिव भावना है उनको लेकर और कुछ लोग तो ये मानते हैं कि उतमें आद्म विश्वास की कमी है आप इस खबर को लेकर क्या सोचते हैं पियू रिसर्च सेंटर की इस खबर को लेकर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं